नमस्कार आज मुझे रिक्वेश्ट आया है विटामिन डी के उपर वीडियो बनाएं इसके बारे में कुछ जानकारी दें विटामिन डी कैसे बढ़ा सकते हैं जो आज विटामिन डी के उपर डिसकसन करेंगे हम लोग विटामिन डी बढ़ाने का सबसे बेहतरी जो तरीका है वो है धूप में बैठना आप जितना कम से कम कपड़े निकार मतला आपके शरीर पर रहेंगे उतना ही जादा जो है आपकी बोडी जो है विटामिन डी बना पाएगी शो भगवान ने इतना बड़ा इस्त्रोत दिया है हमें विटामिन डी बनाने के लिए लेकिन अप्सोष की बात यह है कि होस्पिटल में जब हम जाते हैं और रिपोर्ट में अगर विटामिन डी कम आती है तो डॉक्टर यह कहने के बजाए कि आधा घंटा रोज धूप ल देता है ठीक है तो यह तो देखे दवाइं लिखने में कोई हर्ज नहीं है ठीक है आपने लिए लेकिन कम से कम किशी को एक आपस तो दो कि हम आपके पास दो आपके पास टाइम है तो आप आधा घंटा 15-20 मिनट जो है धूप में बैटो और अगर आपके पास वक्त नहीं क्योंकि यह मेरे साथ भी ऐसा हुआ है ठीक है आज से तकरीबन डेर्ट साल पहले मेरा भी वाइटमेंटी काफी कम आया था और उस वक्त डॉक्तर ने सीधा मेडिसी नहीं लिखा तकि आप यह दवाई खाए इससे विटामेंटी आपका पूरा जाए ठीक है देखे मैं यह करेंगी जनकारी का कि दो कही हुई बात है वह हम लोग एक उसकी कही हुई बात मानते हैं अगर डॉक्तर यह बोले कि आपको आधा खंटा दूप लेना ही लेना है तो कौन ऐसा ब्यक्ति की बात को मना करेगा और उसका एक अलग अड़ेड़杉त से आप विटामेंटी की कम को जो है उसका कोई मुकाबला नी है जो आप सूरज के सामने सूरज भगवान के सामने आप बैठते हैं और उसके थूर जो चीजे आपको मिलती है वह आपको बोली के थूर कभी नहीं मिलने वाली ठीक है सो आप इस बात को अची तरह से समझ ले तो कपड़े कम से कम डालने ह सो देट जो है maximum vitamin D हमें मिल सके और इसमें देखे और ज्यादा अप्सोर्शन के लिए आप कुछ oil यूज कर सकते हैं ठीक है जैसे सीशम ओल हो गया ठीक है इसमें होता क्या है कि देखे cholesterol के उपर depend करता है कि आपका जो है vitamin D कितना ज्यादा maximum ना फॉर्ण होगा यह डिपेंड करता है आपकी बोड़ी में कितना क्ली स्टॉलि है तिकर प्रियावत मात्रा में होगा च्राउस समय में जो आ Beni में जो है आप समय बैठेंगे तो चांसपिजोर्य हो है vitamin D बना लेगी तो देखें, विटामिन D बहुत ही महतोपूर्ण है, ठीक है, हमारा जो है, इसमें सबसे बड़ा जो रोल आता है, हड्डियों से जुड़ी हुई, ठीक है, कैलसियम तब तक अबसॉर्व नहीं होगा, बोडी कैलसियम तब तक अबसॉर्व नहीं करेगी, जब तक आपके बो कैलसियम खा ले, आपकी बोडी जो है, बहुत कम से कम ही, जो है, कैलसियम अबसॉर्व कर पाएगी, ठीक है, तो कितना कैलसियम खा रहे है, यह माईने नहीं रखता है, राधर माईने यह रखता है, कि आपकी बोडी में कितना विटामिन D है, तो आप देख सकते हैं, कि हड करेंगे तो जो है वह पूरी तरह से आपकी बॉडी में अपसौर्ब होगा शो हुए विटामिन इसके लाव और बहुत सारी इडवेंटिजीज जो मेन है वो मैंने आपको बता दिया ठीक है इसके अलावा अगर आप धूप में बैठते हैं तीक है विटामिन-D के अलावा इसमें और बहुत सारी चीजें जैसे किसी को diversion है तो वह बहुत देप्रेशन से ब से कम कपड़ों में ठीक है जाता से ज्यादा जो है सूरज की किर्णों के साथ आपका बोडी का एक्सपोजर होना चाहिए ठीक है ज्यादा कपड़े डालेंगे तो फिर बहुत कम विटामिन दी आपका बोडी बना पाएगी जो उमीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको काफी कुछ समझा पाया हूँ इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं धन्यवाद